हलो वेलकम बैक, फिर्स कितना साइस होने पर हाइडोसिल को आपरेशन कराना चाहिए, बहुत सरे लोग ये सवाल पूछते हैं, देखिए शुरुवाती इस्तर में जहां पर ये प्रॉब्लम शुरू होती है और साइस बढ़ रहा होता है, तो ऐसे में ये बहुत को देखकर अकॉर्डन तु टाइम आपको सही से एसस करें और बैस्ट जो डिसीजन आपके लिए होना चाहिए, वह वहां पर आपके लिए ले पाएं, उसमें जो शुरुवाती स्तर में आपको मेडिसन चलाए जाएंगी, जिससे कि वह आपकी सूजन जल्दी से जल्दी क हो जाए, इसमें यह देखा जाता है कि जो दो गुना साइस हो जाता है, कहीं कभी-कभी धाई गुना या तीन गुना के आसपास साइस हो जाता है, तो वो भी दवाओं से जल्दी ठीक हो जाता है, लेकिन अगर आपने पहले कभी डॉक्टर को दिखाया नहीं है, या फिर तो आप ने कई बार । नॉद्कर को चेंज कूये हैं और लंबा समय हो चुका है कई महीन या साल हो चुक है तो ऐसी इस्तिती में तो उसका size चार गुना से भी जयादा हो चुका होगा या चार गुना के आससपास हो चुका होगा तो ऐसे में तो फिर उसे operate ही कराना safe है because अगर आप इस operate नहीं कराएंगे तो आगे चलके sexual problem हो सकती है hormonal कुछ problems हो सकती है जो male hormones होते हैं उनसे related problems हो सकती है तो इसलिए इसको operate कराना ही सही है बहुत सरे लोग डरते हैं इस operate कराने से बलकि अगर आप इस operate नहीं कराएंगे तो problem बढ़ जाएंगी आपके अंदर जो scrotum जो hormone release करते हैं या इस pumps जो उसमें generate होते हैं उसमें भी imbalance हो सकता है तो यह बहुत ज़रूरी है कि आप सही समय पर जो doctor सला देते हैं उसके according चले हैं तो size का जहां तक matter है प्रॉब्लम जल्दी दवाँ से ठीक नहीं होती इसमें आपको अप्डेट ही इसको करना चाहिए तो मैं समझता हूँ कि अब आप एक better decision ले पाएंगे और इस problem को जादा दिन और नहीं रोकेंगे जल्दी से doctor से मिलेंगे और इसको ठीक करेंगे तो वेल नेक्स वीडियो में फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो को सार तिल दिन कीप स्माइलिंग सी यू इन नेक्स वीडियो एंड बाबाए